हेलो फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आप जानते हैं कि हम लोग पढ़ रहे हैं NCERT क्लास सिक्स का। आज हम पढ़ेंगे चैप्टर नंबर सेवेंथ। तो चलिए शुरू करते हैं। चैप्टर नंबर सेवेंथ है हमारा देश भारत, यानी आज हम भारत के बारे में जानेंगे। आज हम भारत के बारे में जानेंगे। हमारा देश भारत। भारत एक बहुत बड़े भौगोलिक विस्तार वाला देश है। भारत में यह हिमालय के ऊंचे शिखरों से घिरा है। पश्चिम में अरब सागर, पूर्व में बंगाल की खाड़ी तथा दक्षिण में हिंद महासागर भारतीय महाद्वीप के तटों पर लहराते हैं। भारत का क्षेत्रफल बत्तीस पॉइंट आठ लाख वर्ग किलोमीटर है। उत्तर में कश्मीर से लेकर दक्षिण में कन्याकुमारी तक इसका विस्तार लगभग बत्तीस सौ किलोमीटर है। पूर्व में अरुणाचल प्रदेश से लेकर पश्चिम में कच्छ तक इसका विस्तार लगभग उनतीस सौ किलोमीटर है। ऊंचे ऊंचे पर्वत, भारतीय मरुस्थल, उत्तरी मैदान, आसमान, पठारी सतह, तटीय भाग एवं द्वीप समूह स्थल रूपों की विभिन्नता को दर्शाते हैं। यहाँ जलवायु, वनस्पति, वन्य जीवों के साथ साथ वर्षा एवं संस्कृति में भी बहुत भिन्नता है। इस भिन्नता में भी हम एकता को पाते हैं जो हमारी परंपराओं में दिखती है। जो हमारी परंपराओं में दिखती है। यही कारण है कि हम एक राष्ट्र से बंधे हैं। वर्ष 2011 से अब तक भारत की आबादी लगभग एक एक सौ बीस करोड़ से अधिक हो चुकी है। एक सौ बीस करोड़ से अधिक हो चुकी है। यह चीन के बाद विश्व का दूसरा सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश है। ये किताब पुरानी है थोड़ी, तो इस टाइम दूसरा नहीं, भारत पहला हो गया है जनसंख्या के मामले में। स्थिति बात करते हैं भारत की स्थिति की। भारत उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री उत्तर देश के लगभग मध्य भाग से होकर गुजरती है। चित्र संख्या सेवन पॉइंट टू में देखेंगे। दक्षिण से उत्तर की ओर भारत की मुख्य भूमि का विस्तार आठ डिग्री चार सेकंड उत्तर तथा सैंतीस डिग्री छः सेकंड उत्तर अक्षांशों के बीच है। पश्चिम से लेकर पूर्व तक भारत का भारत का विस्तार अड़सठ डिग्री सात सेकंड पूर्व तथा सत्तानवे डिग्री पच्चीस सेकंड पूर्व देशांतरों के बीच है। अगर हम विश्व को पूर्वी एवं पश्चिमी गोलार्ध में बांटते हैं तो भारत की स्थिति किस गोलार्ध में होगी, आप कमेंट करके बताइएगा। बहुत बड़े देशांतरी विस्तार लगभग उनतीस सौ डिग्री, सॉरी, उनतीस डिग्री के कारण यहाँ के दो छोर पर स्थित स्थानों के स्थानीय समय में बहुत अधिक अंतर हो सकता था। इस तरह की दूरी पर स्थित दो स्थानों के बीच समय का अंतर लगभग लगभग दो घंटे का होगा। जैसा कि आपने पहले पढ़ा है कि प्रत्येक एक डिग्री देशांतर के लिए भारतीय भारतीय समय में चार मिनट का अंतर होता है। पश्चिम में गुजरात की अपेक्षा पूर्व में अरुणाचल प्रदेश प्रदेश में सूर्योदय लगभग दो घंटे पहले होता है। आप पहले पढ़ चुके हैं कि साढ़े बयासी डिग्री उत्तर पूर्वी देशांतर के स्थानीय समय को भारत का मानक समय माना गया है। ये क्यों माना गया है? क्योंकि देशांतर में तो क्या कहते हैं कि देशांतर लाइन में अंतर है बहुत ज़्यादा। इस याम्योत्तर को भारत का मानक याम्योत्तर भी कहा जाता है। भारत के पड़ोसी देश, अब देखते हैं भारत के पड़ोसी देश कौन कौन से हैं। भारत के पड़ोसी देश अफगानिस्तान अफगानिस्तान, पाकिस्तान, चीन, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार, ये सात हैं। सात देश है जो कि ये स्थलीय देश हैं, तटीय देश नहीं है, स्थलीय देश हैं सातों। ये आपका अरब अरब सागर, ये बंगाल की खाड़ी, ये द्वीप दिया गया है दो, लक्षद्वीप, मालदीव, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, ये श्रीलंका है, ये हिंद महासागर। चलिए आगे देखते हैं। ये भारत का राजनीतिक मैप है, यानी पॉलिटिकल मैप है। इसमें भारत के राज्य और उनकी राजधानियाँ दिया गया है, हम आगे देख लेते हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो ये जम्मू कश्मीर की राजधानी श्रीनगर है। उसके बाद अभी हाल ही में लद्दाख को बना दिया गया यूनियन टेरिटरी और जम्मू कश्मीर को यहाँ रख दिया गया है।
तो लद्दाख की राजधानी है लेह। अब जम्मू कश्मीर की श्रीनगर। अब आगे देखते हैं, हिमाचल प्रदेश की राजधानी है शिमला। पंजाब की राजधानी चंडीगढ़। हरियाणा की राजधानी भी चंडीगढ़ ही है। उसके बाद उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ। उसके उत्तराखंड की राजधानी देहरादून। उसके बाद आते हैं राजस्थान। राजस्थान की राजधानी जयपुर। गुजरात की राजधानी गांधीनगर। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल। बिहार की राजधानी पटना। अब इधर देखते हैं कि बिहार की राजधानी पटना, झारखंड की राजधानी रांची, पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता। इसके बाद आता है कि असम की राजधानी दिसपुर। उसके बाद मेघालय की राजधानी शिलोंग। उसके बाद नागालैंड की राजधानी कोहिमा। उसके बाद अरुणाचल प्रदेश की राजधानी ईटानगर। उसके बाद मणिपुर की राजधानी इम्फाल। मिजोरम की राजधानी आइजोल। उसके बाद त्रिपुरा की राजधानी अगरतला। आते हैं उड़ीसा। उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर नगर। छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर। उसके बाद महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई। उसके बाद आता है तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद। आगे देखते हैं, तेलंगाना की राज तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद। कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु। गोवा की राजधानी पणजी। उसके बाद आता है केरल। केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम। तिरुवनंतपुरम। उसके बाद तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई। फिर उसके बाद आंध्र प्रदेश की राजधानी यानम या पुदुचेरी कह सकते हैं। चलिए अब आगे देखते हैं। चलिए अब आगे देखते हैं राजनीतिक एवं प्रशासनिक विभाजन। यह है भारत का राजनीतिक एवं प्रशासनिक विभाजन, यह है भारत का भौतिक मैप। तो चलिए देखते हैं।
ये हिमालय हिमालय पर्वत श्रेणी, शिवालिक पर्वत श्रेणी, इसके बाद सिंधु नदी, झेलम नदी, चिनाब नदी, रावी नदी, सतलज नदी, उसके बाद भारतीय महामरुस्थल, अरावली पर्वत श्रेणी, उसके बाद ये उत्तरी मैदान है भारत का उत्तरी मैदान, उसके बाद ब्रह्मपुत्रा नदी, गंगा नदी, यमुना नदी, उसके बाद चंबल नदी, ये है विंध्य श्रेणी, उसके बाद ये नर्मदा नदी, तापी नदी, महानदी, खंभात की खाड़ी, कच्छ की खाड़ी। अब आगे चलते हैं। महानदी, गोदावरी नदी, दक्कन का पठार, पश्चिमी घाट, उसके बाद ये है पूर्वी घाट, फिर ये तटीय क्षेत्र इधर, उसके बाद ये पश्चिमी घाट का तटीय क्षेत्र, ये कावेरी नदी, उसके बाद अन्नामलाई, नीलगिरी, उसके बाद कृष्णा नदी, ये हो गया। आगे देखते हैं, इसमें दिया गया है जैसे ये निशान दर्शाता है पहाड़ी एवं पर्वत श्रेणी को, ये निशान। उसके बाद ये पर्वतीय क्षेत्र है, जितना ये पर्वतीय क्षेत्र है, ये पर्वतीय क्षेत्र पूरा। उसके बाद ये उत्तरी, उत्तर का क्षेत्र पूरा ये पर्वतीय क्षेत्र है। उसके बाद पठारी क्षेत्र, ये पठारी क्षेत्र को दर्शाता है। उसके बाद ये मैदानी क्षेत्र को दर्शाता है। ये बंगाल की खाड़ी है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, उसके बाद लक्षद्वीप समूह, अरब सागर। चलिए अब आगे चलते हैं, बात करते हैं भारत का भौतिक विभाजन, विभाजन की बात करते हैं, भारत के भौतिक विभाजन की। चलिए देखते हैं भारत का भौतिक विभाजन। भारत में पाई जाने वाली भौतिक आकृतियाँ विभिन्न प्रकार की हैं, जैसे पर्वत, पठार, मैदान, तट, द्वीप समूह। उत्तर में बर्फ से ढका हिमालय संतरी कार्य करता है। हिम प्लस आलय का मतलब होता है बर्फ का घर। हिमालय पर्वत को तीन तीन मुख्य समानांतर श्रृंखलाओं में बांटा जाता है। सबसे उत्तर में स्थित श्रृंखला को बृहद हिमालय या हिमाद्री कहते हैं। इसी श्रृंखला में विश्व की सबसे ऊंची शिखर है मध्य हिमालय या हिमाचल, हिमाद्री के दक्षिण में स्थित है। बहुत से लोकप्रिय पहाड़ी स्थान यहाँ स्थित हैं। पांच पहाड़ी स्थानों के नाम का पता लगाइए, कमेंट में बताइएगा। शिवालिक सबसे दक्षिण में स्थित श्रृंखला है।
हिमालय के दक्षिण में भारत का उत्तरी मैदान स्थित है। ये मैदान समतट, समतल तथा सपाट है। ये मैदान सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्र तथा इनकी सहायक नदियों के द्वारा लाए गए जलोढ़ निक्षेपों से बने हैं। नदियों के ये मैदान कृषि के लिए उपजाऊ भूमि प्रदान करते हैं। यही कारण है कि इन मैदानों में जनसंख्या अधिक है। अब आगे देखते हैं। भारत के पश्चिमी भाग में भारत के पश्चिमी भाग में भारतीय महामरुस्थल स्थित है। यह एक शुष्क गर्म रेतीला स्थल है। यहाँ वनस्पति की मात्रा बहुत कम है। उत्तरी मैदानों के दक्षिण में प्रायद्वीपीय पठार स्थित है। इसकी आकृति त्रिभुजाकार है। इसका धरातल काफ़ी ऊंचा नीचा है। इस क्षेत्र में बहुत सी पहाड़ी श्रृंखलाएं तथा घाटियाँ स्थित हैं। इसके उत्तर पश्चिम में अरावली श्रृंखला स्थित है, जो विश्व की सबसे पुरानी श्रृंखला है। विंध्य एवं सतपुड़ा भी महत्वपूर्ण श्रृंखलाएं हैं। इन श्रृंखलाओं से होकर नर्मदा एवं तापी नदियाँ बहती हैं। ये पश्चिम की तरफ बहने वाली नदियाँ हैं जो अरब सागर में गिरती हैं। इस पठार के पश्चिम में पश्चिमी घाट सह्याद्री तथा पूर्व में पूर्वी घाट स्थित है। पश्चिमी घाट का विस्तार एक समान रूप में है, जबकि पूर्वी घाट के बीच बीच में टूटा फूटा हुआ असमान है, जैसे चित्र संख्या सेवन पॉइंट थ्री में दिया गया है। इन पठारों में खनिजों जैसे कोयला, लौह अयस्क की प्रचुरता है। पश्चिमी घाट के पश्चिम में तथा पूर्वी घाट के पूर्व में तटीय मैदान स्थित हैं। पश्चिमी तटीय मैदान काफ़ी सकरे और पूर्वी तटीय मैदान अपेक्षाकृत चौड़े हैं। वहाँ पूर्व की ओर बहने वाली कई नदियाँ जैसे महानदी, गोदावरी, कृष्णा तथा कावेरी बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं। ये नदियाँ अपने मुहाने पर उपजाऊ डेल्टा का निर्माण करती हैं। बंगाल की खाड़ी में गंगा, ब्रह्मपुत्र नदियों के मुहाने पर सुंदरवन डेल्टा स्थित है। बात करते हैं सुनामी की। सुनामी जैसा कि आपको पता होगा कि सुनामी एक बहुत भयावह घटना है और इसके आने की वजह से बहुत जान माल की हानि होती है, बहुत नुकसान होता है। चलिए इसमें कविता के माध्यम से बताया गया है तो पढ़ लेते हैं इसको। सुनामी।
एक सवेरे पड़ी मनुष्य पर जलजले की काली छाया, सुनामी दानवी ने अपना प्रलयकारी कहर ढाया। समुद्र में उठा आलोड़न मीलों दूर फैला साया, प्रकृति ने के विनाश ने मानव को अपना ग्रास बनाया। विनाश का था विकराल आकार, चारों ओर मचा हाहाकार, कोई नहीं बच पाया उससे भागे बचाए अपने प्राण। हिंद महासागर था रक्षक, अब बना हमारा भक्षक, सर्वत्र निकल गया निगल गया मानव को करके अस्तित्व नष्ट। उठे हजारों हाथ प्रतिक्षण सहायता से पीड़ितों के, यह दिखाने सागर को कि हम वो हैं जो कदापि नहीं डरते, कदापि नहीं डरते। रात काली थी फिर भी रात काली थी फिर भी आशा की किरणें चमकेंगी, फिर जिंदगी करवट बदलेगी, हृदय में खुशियां दमकेंगी। आगे देखते हैं, भारत के दो द्वीप समूह हैं। भारत में दो द्वीप समूह है। लक्षद्वीप समूह अरब सागर में स्थित है, ये केरल के तट से कुछ दूर स्थित प्रवाल द्वीप है। अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह भारत के दक्षिण पूर्व दिशा में बंगाल की खाड़ी में स्थित है। क्या आप जानते हैं कि कौन सा द्वीप समूह वर्षा वर्ष 2004 में सुनामी से प्रभावित हुआ था? ये आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। समाचार पत्रों तथा लोगों से बातचीत के जरिए जानकारी प्राप्त कीजिए कि जब सुनामी तट से टकराती थी तो किस प्रकार के लो, लोगों ने अलग अलग तरीके से इस चुनौती का सामना किया था। सुनामी एक विशाल सागरी तरंग है जो समुद्र तल पर भूकंप के कारण उत्पन्न होती है। सुनामी क्या होता है? तो सुनामी ये है कि एक सागरी तरंग है जो समुद्र तल पर भूकंप के कारण उत्पन्न होती है। चलिए आगे देखते हैं अभ्यास प्रश्न। अभ्यास प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर संक्षेप में दीजिए। तो भारत को कितने भौतिक भागों में विभाजित किया जा सकता है, उनके नाम लिखिए। तो देखते हैं, भारत को भारत को छह भौतिक भागों में विभाजित किया गया है, जो है ये हिमालय, भारत का उत्तरी मैदान, भारत का महामरुस्थल, प्रायद्वीपीय पठार, तटीय मैदान, द्वीप समूह। ये भारत के भौतिक भाग हैं छह।
दूसरा नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारत की स्थलीय सीमा सात देशों से जुड़ी हुई है, इनके नाम लिखिए। तो भारत की स्थलीय सीमा कितने देशों के साथ जुड़ी हुई है? सात देशों के नाम, उनका नाम बताना है। तो ये है अफगानिस्तान, पाकिस्तान, चीन, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार। ये भारत की स्थलीय सीमा है। तीसरा क्वेश्चन, कौन सी दो प्रमुख नदियाँ अरब सागर में गिरती हैं? तो पहली नर्मदा है, दूसरी तापी नदी है। चौथा, गंगा एवं ब्रह्मपुत्र द्वारा बनाए गए डेल्टा का नाम लिखिए। तो इस डेल्टा का नाम है सुंदरवन डेल्टा। अब अगला क्वेश्चन है, भारत में कितने राज्य तथा केंद्र शासित प्रदेश हैं? किन दो राज्यों की राजधानी एक है? तो वर्तमान में भारत में 28 राज्य हैं, 9 केंद्र शासित प्रदेश हैं। उसके बाद हरियाणा, हरियाणा और पंजाब की राजधानी एक है। पंजाब की राजधानी एक है, जिसका नाम है चंडीगढ़। ये बताया गया है केंद्र शासित प्रदेश पंजाब, हरिया, हरियाणा, इसकी राजधानी चंडीगढ़ है। चलिए अब आगे क्वेश्चन देखते हैं।
अब आगे के क्वेश्चन देखते हैं। आगे का क्वेश्चन क्या है, चलिए शुरू करते हैं। इसमें सही उत्तर का चयन करना है, सही उत्तर को चिन्हित करना है। हिमालय के सबसे दक्षिणी भाग को क्या कहते हैं? तो इसका सही उत्तर होगा शिवालिक। और सह्याद्री को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो इसका सही उत्तर होगा पश्चिमी घाट। फिर उसके बाद तीसरा है, पाक जल संधि किन देशों के बीच में है, बीच स्थित है? तो भारत और श्रीलंका के बीच में। चौथा नंबर क्वेश्चन है, अरब सागर में स्थित भारतीय द्वीप समूह को क्या कहते हैं? तो इसका सही उत्तर होगा लक्षद्वीप समूह। फिर भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो इसका सही उत्तर होगा अरावली पर्वत श्रृंखला। हिमालय ये नवीन पर्वत श्रृंखला है। अब यहाँ खाली स्थान दिया गया है, खाली स्थान। तो भारत का क्षेत्रफल कितना है? बत्तीस पॉइंट आठ लाख वर्ग किलोमीटर। दूसरा है, महान हिमालय को किस नाम से जाना जाता है? हिमाद्री के नाम से जाना जाता है। क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान भारत का सबसे बड़ा राज्य है। नर्मदा नदी अरब सागर में गिरती है। फिर कर्क रेखा, कर्क रेखा भारत के मध्य भाग से होकर गुजरने वाली अक्षांश रेखा है। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में।